नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे चैनल treyankmanmoji पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे पोंगल पर निबंध hindi में। तो चलो शुरू करते हैं। पोंगल किसानों का त्योहार होता है। पोंगल त्योहार को मुख्य रूप से दक्षिण भारत में मनाया जाता है। पोंगल त्योहार को एक दिन नहीं बल्कि चार दिन तक मनाया जाता है। यह त्योहार प्रत्येक वर्ष चौदह या पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। पोंगल के पहले दिन को भोगी पोंगल कहते हैं और इस दिन वर्षा के देवता इंद्रदेव की पूजा की जाती है। दूसरे दिन सूर्य देव की पूजा की जाती है और सभी घरों में गुड़ और चावल की खीर बनाई जाती है, जिसे पोंगल कहते हैं। तीसरे दिन को मट्टू पोंगल कहते हैं और इस दिन खेती के लिए प्रयोग होने वाली पशुओं की पूजा की जाती है। उन पशुओं को नहलाया जाता है, तिलक लगाया जाता है और अलग-अलग प्रकार के व्यंजन खिलाए जाते हैं। चौथे दिन को तिरुवल्लुर कहते हैं। इस दिन घर को आम और नारियल के पत्तों से सजाया जाता है, रंगोली बनाते हैं। इस दिन नए वस्त्र पहने जाते हैं और रिश्तेदारों के यहाँ मिठाई और पोंगल भेजा जाता है। इस दिन किसान बहुत ही खुश दिखाई देते हैं और बड़े उत्साह से पोंगल के पर्व को मनाते हैं। धन्यवाद दोस्तों।